आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रिस्पी हमारे Bread roll, जिसको आप कटलेट भी बोल सकते हैं और खाने में ये इतने ज़्यादा मज़ेदार बनते हैं कि आप इस तरह से हर बार इसको बनाकर तैयार करेंगे। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने चार पीसेस ब्रेड ले लिए और इसकी हम इस तरह से साइडें काट लेंगे। आप इनकी जो साइडें काटेंगे इनको आप बिल्कुल भी वेस्ट मत करिए, आप इनका ब्रेड क्रम बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो सारी साइडें हम इस तरह से काट लेंगे। तो ये लीजिए, सारे ब्रेड से मैंने साइडें यहाँ पे कट कर ली हैं। और अब हम यहाँ पे एक बाउल ले लेंगे और ब्रेड को हम छोटे-छोटे पीसेस में इस तरह से काट लेंगे। तो सारी ब्रेड को हम इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में कट करेंगे और इसमें अब हम बॉईल किए हुए आलू डाल देंगे, जिनको मैंने पहले से मैश किया हुआ है। और साथ ही इसमें हम हरे मटर डाल देंगे। साथ ही इसमें हम एक कटा हुआ प्याज डाल देंगे, कटी हुई गाजर डाल देंगे और साथ ही इसमें हम कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे। स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे, स्वाद के अनुसार इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा इसमें हम धनिया पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए इसमें हम अमचूर पाउडर डालेंगे, काली मिर्ची डाल देंगे और भुने हुए जीरे का पाउडर डाल देंगे और डालकर अच्छी तरह से इनको हम मिला लेंगे और मिलाकर इसका हम एक बहुत ही बढ़िया डोसा बनाकर तैयार करेंगे। तो अच्छी तरह से हम मिलाएंगे। तो ये लीजिए, इसका मिक्सचर जो है वो बनकर तैयार हो चुका है। तो इसके अब हम रोल्स बनाना शुरू करेंगे। तो मिक्सचर को हम इस तरह से हाथों पे ले लेंगे और इसका हम रोल बनाएंगे। आप इसको जो भी शेप देना चाहते हैं आप इसकी शेप बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप इसकी टिक्की भी बनाकर तैयार कर सकते हैं, इसके इस तरह से रोल भी बनाकर तैयार कर सकते हैं और अगर आप बॉल्स बनाना चाहते हैं तो इसके बॉल भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ये लीजिए, सारे रोल मैंने यहाँ पे बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो इसके लिए अब हम स्लरी बनाकर तैयार करेंगे। तो एक बाउल ले लेंगे जिसमें हम तीन चम्मच के करीब मैदा डाल देंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और थोड़ी सी इसमें हम काली मिर्ची डाल देंगे और पानी डालकर इसकी हम स्लरी तैयार करेंगे। जब हम स्लरी तैयार करेंगे तो इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होना चाहिए। अच्छी तरह से मिलाते हुए इसमें जो लम्स हैं सारे हम निकाल लेंगे। तो स्लरी भी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पे हम ब्रेड क्रम ले लेंगे और साथ ही हमने जो स्लरी बनाकर तैयार की है उनको ले लेंगे और यहाँ पे हमने रोल बनाकर तैयार किए हैं उनको हम स्लरी में इस तरह से डिप कर देंगे और डिप करने के बाद इसको हम ब्रेड क्रम में रख देंगे और ब्रेड क्रम के साथ इसके ऊपर अच्छी तरह से कोटिंग कर देंगे। अच्छी तरह से कोटिंग करेंगे, जितनी अच्छी तरह से हम इनके ऊपर कोटिंग करेंगे Bread roll हमारे उतने ही ज़्यादा क्रंची और क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। तो इसी तरह से हम सारे रोल्स को स्लरी में डिप करेंगे और डिप करने के बाद हम इसके ऊपर ब्रेड क्रम की कोटिंग कर देंगे। तो ये लीजिए, सारी रोल्स के ऊपर मैंने यहाँ पे कोटिंग कर दी है।
तो यहाँ पे हमने तेल को भी अच्छी तरह से गर्म कर लिया है और इसमें हम रोल डाल देंगे फ्राई करने के लिए। जब हम रोल्स को फ्राई करेंगे तो गैस का फ्लेम हाई और मीडियम के बीच में रखेंगे। हाई और मीडियम फ्लेम के पकाने से ये अंदर से अच्छी तरह से पककर तैयार हो जाएंगे। तो चम्मच के साथ इस तरह से हम इनकी साइड चेंज करेंगे और दो तीन बार उलट पुलट करते हुए इनको हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। जैसे जैसे इनको हम फ्राई करते जाएंगे बहुत ही बढ़िया इनके ऊपर कलर आता जाएगा। तो ये लीजिए, बहुत बढ़िया इनके ऊपर कलर आ चुका है। तो चलिए इनको अब हम निकाल लेंगे। तो निकालने के बाद बाकी के जो रोल है उनको भी हम इस तरह से फ्राई करने के लिए तेल में डाल देंगे। तो ये लीजिए, बाकी के रोल्स भी हमारे अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। इनके ऊपर भी बहुत बढ़िया कलर आ चुके हैं, तो इनको भी हम निकाल लेंगे। तो ये लीजिए, Bread roll, bread cutlet हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं और खाने में बहुत ज़्यादा क्रंची बने हैं। तो आप इनको हरी चटनी के साथ या टोमेटो केचप के साथ खाइए, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो दोस्तों, होप करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।